Hey, hi everyone. My name is Sumit and I welcome you all to the Civils Club. Right. So finally UPSC CSE 2023 prelims is over and I hope आप सबने अच्छे से दिया होगा, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करेंगे about the UPSC CSE prelims, कैसा था, क्या था, राइट। देखिए आंसर की वगैरह आप आराम से मैच कर सकते हैं इंस्टीट्यूट से, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग बेसिकली बात करेंगे पेपर के बारे में, CSAT के बारे में, हमारी जो यूट्यूब पे सीरीज़ गई उसका क्या इम्पैक्ट था वो तो आप स्क्रीन पे खुद ही देख सकते हैं, मेरे पास खुद बच्चों के आए मैसेज, ठीक है, राइट। मेथडोलॉजी, जो मेरी मेथडोलॉजी थी कि क्या सर सिर्फ आसान क्वेश्चन से सॉल्व हो सकता है, बिल्कुल ठीक है। कट ऑफ को डिस्कस करेंगे थोड़ा सा and future courses in the sense हम लोग कैसे यूट्यूब पे फॉलो करेंगे क्या है, तो उसके बारे में बात करेंगे। सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट अगर आप मुझसे पूछो, ठीक है, कि sir how was the paper, ठीक है, तो भाई देखो paper any day was very very tough, very very tough for the simple reason is that question तो टफ थे ही, बट उसके जो ऑप्शन बनाए गए थे वो और भी ज़्यादा टफ थे। मैंने आपको हमेशा से बोला है क्वेश्चन से ज़्यादा टफ उसको टफ बनाता है उसका option, and that was clearly seen in the paper, right. तो जो भी बोल रहा है भाई पेपर आसान है ये वो, ही इज़ ब्रूटली या ही इज़, मैं तो कहूँगा मिस्टेकन, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखिए। Then yes, paper was on unexpected lines, ठीक है। वाई? बिकॉज आप देखते होगे यूट्यूब पे क्या चलता है, यूट्यूब पे चलता है एलिमिनेशन, एलिमिनेशन, लोग एलिमिनेशन के कोर्स बेच रहे हैं, राइट, ठीक है। तो this is a tight slap on those you can say so called babas selling all fake and all false insecurity. लोगों को बेचा जाता है कि सर हमें तो ट्रिक नहीं आती, लगा एलिमिनेशन लगा, ठीक है। तो this is a tight slap on all the people, all those people who are trying to guess the paper, ये उनके मुंह पे एक तमाचा है। अल्टीमेटली कौन जीतता है भाई, मैंने तुमसे पहले ही बोला था नॉलेज जीतती है दोस्त, और हमारी यूट्यूब की सीरीज ये बात का प्रूफ है, ये बात का फैक्ट है। कम से कम 3 से 4 क्वेश्चन डायरेक्टली मेरी यूट्यूब सीरीज से फंसे थे, जबकि टाइम कम था, नहीं तो मैं और डिस्कस करता तो और फंसते, ठीक है, राइट। ये देखो, ये तो मुझे खुद बच्चों ने भेजा, सर देखो मैंने ट्रिक तक उस बंदे ने लिख दी यार, S R M H P bro, और अभी बात करी मैंने इससे, इसके अराउंड अबाउट 90 समथिंग आ रहे हैं, ठीक है। सिमिलरली को फॉर कोबाल्ट, को फॉर कॉन्गो, कोको मैंने आपको सिखाया था, वो भी फंसा। सिमिलरली महुआ मैंने आपको बताया था ट्रॉपिकल ट्री वो आ जाता था, वो भी वो फंसा, ठीक है। मालाबार सीवेट करके जो मैंने आपको बताया था, ठीक है, नॉक्टर्नल वगैरह वो फंसा, राइट। तो हमेशा ध्यान रखो दोस्त, knowledge wins over anything, anything, and this is what UPSC wants to say, right. पहले ये फैल गया था क्या प्रीलिम्स के बारे में, अरे pre is about logical, pre about ना कोई लॉजिक वॉजिक नहीं, ठीक है भाई, तुम्हें पता है तो पता है, ठीक है। UPSC wants to set this clear. तो कोई भी अगर आप ऐसे मेंटर बाबा और इस तब के जाल में फंसते जा रहे हैं, ठीक है, जो और उनके कोर्स खरीद रहे हैं, तो भाई ऐसे ही बर्बाद हो गए जैसे आज पेपर में अगर हुए हो तो, ठीक है, और नॉलेज को ट्रस्ट करोगे, वो भी मेरी नहीं अपनी खुद की, ठीक है, सेल्फ स्टडी करेंगे, थोड़ा बहुत गाइडेंस लेंगे, सिलेक्शन कहीं नहीं गया है, ठीक है। मेरे को इतने सारे बच्चों का मैसेज आया सर मज़ा आ गया यूट्यूब सीरीज से, ठीक है, नॉलेज वाइज कैसे तो, और फंसा पेपर, ठीक है, टाइम सच बता रहा हूँ कम था, नहीं तो और फंसता, ठीक है। तो ये था मेरा view about the paper, about our knowledge series on YouTube और what is UPSC trying to say, ठीक है। एक चीज़ और यूपीएससी बताना चाहता है, don't take any aspect of the exam lightly. अब तक प्री में क्या चलता था, अरे प्री के लिए तो पंद्रह दिन चाहिए, अरे प्री के लिए तो एक महीने में हो जाता है, अरे मैं तो मेंस का पढ़ती थी, प्री तो लास्ट मोमेंट पे देख लिया। कुछ नहीं भाई, कुछ नहीं, ठीक है। एंड सेकेंडली प्री को अब आपको एक डेली आपको एक टाइम देना है, बताऊंगा आगे, डोंट वरी, ठीक है, I will discuss in future videos कैसे प्री को प्रिपेयर करना है, ठीक है, और आपका प्री होगा, ठीक है। प्री देखो बहुत दिन पे दिन टफ हो रहा है, अगले साल और टफ होगा। डोंट थिंक अगले साल आसान होगा, नहीं भाई कि अरे अगले साल यूपीएससी सडनली आसान करके एक सौ पचास का टफ या एक सौ बीस कर देगा, नहीं, ठीक है। It wants to show it's, it's ये कहते हैं ना रुतबा, देख साले पेपर क्या होता है, ये देख ऐसे होता है, ठीक है। Any examiner setter wants to show this, और वही चीज़ यहाँ पे दिखाई गई है। And it is a tight slap on all these coaching वगैरह जो ये सब प्रोपागेंडा प्रमोट करते हैं, नाइन्टी अटेम्प्ट करो, हंड्रेड अटेम्प्ट करो, ठीक है, करो कर, ठीक है। जिस जिसने आप देखोगे नाइन्टी, नाइन्टी एट छुए, मेरे पास बहुत लोग के मैसेज आ रहे हैं, ऐसे ज़्यादा गलत हो रहे हैं ना उनके, क्या बताऊं, ठीक है। फिर एक चीज़ और बताना चाहूँगा आंसर की को लेके, देखिए अभी आंसर्स की इसमें बहुत फ्लक्चुएशन आएगा, रिवाइज्ड होंगी दो तीन चार बार, तो हो सकता है आपके दस से बारह नंबर ज़्यादा कम भी हो सकते हैं, ठीक है। तो टेंशन ना लें, आंसर नहीं आ रहा है, ये है वो है, तो आप उसकी टेंशन मत लें। सेकेंड चीज़ देखिए, एक और यूपीएससी ने यहाँ हमको क्लियर कट बोल दिया है, सी सैट का अब से नाम चेंज हो गया यूपीएससी में, it's CAT. Totally CAT level से ऊपर के पेपर थे, right. One of my friend, ठीक है, he has done I F T F M B A करा है, right, and he gave this exam. और मैंने उससे पर्सनली पूछा, बोला भाई ये उस लेवल से भी ऊपर क्वेश्चंस थे जो मैथमेटिक्स और उन सबके पी एन सी और उस टाइप के थे, ठीक है। वो तो उसको इसलिए आदत थी क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी कर रखे हैं, but if you haven't done these question multiple times नहीं होगा। सी सैट के लिए अब आपको प्रॉपर वन फुल ईयर देना होगा, डेली आपको कुछ ना कुछ स्टार्ट करना पड़ेगा, नहीं तो नहीं होगा। लास्ट वन मंथ टू मंथ्स इस टाइम में कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें, C SAT is no joke, ठीक है। और इसीलिए अभी मैं बात करूंगा सी सैट को लेके। सी सैट का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक दिखाई देगा इस साल, लास्ट ईयर भी दिखा था। On what? On the cut off my dear friends, cut off. अब बात करते हैं कट ऑफ, तो लास्ट ईयर की कट ऑफ अराउंड अबाउट एटी एट थी, मैं जनरल की बात करूंगा, बाकी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। और इस साल की कट ऑफ डेफिनेटली एट्टीज़ के अराउंड रहेगी। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न है दो।
फर्स्ट पेपर में अगर आप देखोगे तो स्कोप ऑफ एलिमिनेशन बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, बिल्कुल, ठीक है। एंड एज अ रिजल्ट क्या है, एज अ रिजल्ट आप देखोगे कि जो शार्प स्पाइक आता है नंबरों में, ठीक है, राइट, वो नहीं आ पाएगा। हर क्वेश्चन यहाँ डिसाइडर बन गया। अब नो क्वेश्चन वॉज ऐसा कि डिसाइडर नहीं है, क्योंकि हर क्वेश्चन में लोग खेल रहे थे, एवरी क्वेश्चन वॉज टफ, ठीक है, ड्यू टू इट्स ऑप्शन, ठीक है। If not every then at least 80 to 85 90 questions were there like this, ठीक है। सेकेंड चीज़ जो दिक्कत आपको देगा वो कट ऑफ को गिराएगा सी सैट। सी सैट में बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनका नहीं आ रहा होगा क्लियर, एज अ रिजल्ट क्या होगा कि भाई एटीज़ में भी आ रहे होंगे उनके नंबर 85, तो क्या होगा, they will get eliminated and the cut off will fall, ठीक है। अब देखो मैं कोई बाबा श्री तो नहीं हूँ एग्जैक्ट बता दूँ, राइट, ठीक है, बट एक चीज़ आप ध्यान रखिए, if you are scoring anywhere above 80, ठीक है, plus provided CSAT qualify हो रहा है, ठीक है, सी सैट की भी आप आंसर की मैच कर लो, ठीक है, किसी भी बड़े बड़े इंस्टीट्यूट से, definitely you should prepare for this ahead, ठीक है। वाई? क्योंकि देखो अगर मेंस का रिजल्ट आएगा भी, प्री का आ ही जाएगा जब 20-25 दिन में, right, and if you clear you will regret losing out your these 20-25 days, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए, this is very very important. Cut off चाहे कुछ भी हो, ठीक है, एट्टीज़ हो, 90 हो, कुछ भी हो, हालांकि 80 से ऊपर तो आई डोंट फील जानी चाहिए because CSAT was really very tough, ठीक है, right. And as a result क्या है, कट ऑफ नीचे जाएगी, तो आपको प्रिपेयर करना है। सेकेंडली एक चीज़ और, अब या कट ऑफ के प्रिडिक्शन एंड कट ऑफ के इस रेस में मत फंस जाओ भाई। यूट्यूब पे देखो वीडियो डालेंगे सब cut off cut off cut off cut off and everyone, ठीक है, एंड देखो उनका काम है वो कट ऑफ जानबूझ के 60 50 40 30 भी कर देंगे ताकि उनकी टेस्ट सीरीज बिक जाए। बट ऐसे जाल में ना फंसे, ये कोचिंग वाले करते हैं, ठीक है, they will show cut off 60, cut off दिखा देगा कोई, 50 दिखा देगा, राइट। बट हाँ, कट ऑफ लो डेफिनेटली होगी बिकॉज मैंने आपको दो रीज़न उसके बता दिए, पेपर 1 टफ था और as well as CSAT was equal to CAT, और बहुत सारे लोग वहाँ पे फ्लंक होंगे, ठीक है, स्पेशली जिनके, अ, मतलब इस पोर्शन में वो वीक है, एप्टीट्यूड और क्वांट वगैरह में जो वीक होते हैं वो स्पेशली मरे, ठीक है, राइट। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। देन हम बात करते हैं, अब अब देखो फ्यूचर हमारी सीरीज़ क्या आएगी यूट्यूब पे, तो यस मैं अब, अब अपना जो गियर है वो शिफ्ट करेंगे मेंस की ओर, एंड मैं मेंस ओरिएंटेड भी बहुत सारी वीडियोस आपके लिए बनाऊंगा, सो डेफिनेटली चैनल पे जुड़े रहें, ठीक है। मैं कल आपके साथ एक फ्री मेंस की स्ट्रैटेजी शेयर करूंगा और आपको बताऊंगा कि कैसे आप मेंस के लिए प्रॉपर तैयारी कर सकते हैं खुद से, राइट, एंड कैसे हम आगे इसको प्रोग्रेस करेंगे, ठीक है। सो आई होप आपको समझ में आया होगा, आई होप वो होगा। आज के लिए कुछ ना करें, ठीक है, सिर्फ आराम करें। अगर मैच करने हैं आंसर तो मैच कर ले, कुछ भी आ रहे कोई बात नहीं, अभी सब चेंज होगा, ठीक है। एंड अल्टीमेटली डिसाइड देखो फाइनल यूपीएससी की ही की करेगी, ठीक है। तो लड़ाई करने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अगर आपके किसी भी कोचिंग, एक स्टैंडर्ड की कोचिंग अगर आप देखोगे, ठीक है, नेक्स्ट आई ए एस जो भी आप फॉलो करते हो, फोरम इनसाइट्स, आई ए एस बाबा बाबा, तो आप इनके से देख लो, और मैच कर लो, एक रेंज निकाल लो, यहाँ से 75 टू 85, 80 टू 95 बस, and start preparing for mains from you can say 1-2 days का ब्रेक लेके स्टार्ट कर दो, ठीक है। चलिए, this is me Sumit signing off, bye.